बाहरी राज्यों में फसे हिमाचल के लोग वापिस हिमाचल आना शुरू हो गए हैं वहीं शिमला में भी 72 लोग पहुंचे हैं जिनें शोगी नाकेबर स्वास्थे जांच के बाद इंस्टिचूशनल क्वारंटीन में रखा जाएगा और अभी तक 78 लोग और शिमला आ रहे हैं विस्तार से जानकारी दी डी सी शिमला अमित कश्यप ने जो देश सरकार की पहल पर और मानी मुक्य मंतरी जी की पहल पर जो हमारे माचल परतेश के बाशिंदे देश के अनने इलाकों में फसे वे थे कोविड-19 के लॉकडाउन की वज़े से उनको वापस लाने की परक्रिया जो शुरू कर दी गई है और इनको ट्रेन के मार्क पर वापस लाए जा रहा है पहली ट्रेण काल आयी थी वह करनाटका से आयी वेंगलॉरू से वह ट्रेन चाझे द्रेक्ट के वह ट्रेन चली थी छे के एक रोनischer बश्चाण में बवहतर लोग आया थी सब को जो इंसुशन पॉरंटाइंग में रखा गया क्योंकि जैसे मैंने अभी आपको बताया कि बेंगलोलू जो है रेड जोन डिस्टिक्ट है आज जो हमारे अठतर लोग गोवा से आ रहे हैं ये ट्रेन से उनना पहुंच चुके और इसमें एचाटीसी की बसे भेजी गई और सिधे उनना आके ही ये रुकी है तो कि ये ग्रीन डिस्टिक्ट से आ रहे हैं तो इनकी मेडिकल स्क्रीनिंग जो शोगी स्कूल में की जा रही है वहाँ पर इनकी जो लांच वगरा की विवस्ता हम ने किये उसके अपराम जो इनको होम कॉरिंटाइम में भेज दिया ज